शहर में एक तरफ विकास के नाम पर पेड़ों की कटाई की जा रही है तो वहीं आदित्य अनघा बैंक की ओर से एक लाख नीम के पेड़ बांटे जा रहे हैं। ऐसी जानकारी आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में गो ग्रीन गो नीम प्रोग्राम में दी गई। इस मौके पर दर्जनों अधिकारी, पदाधिकारी मौजूद थे।
भारत के महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के विदर्भ में और विदर्भ के nagpur में जहाँ भी नजर जाती है पूरा शहर हरियाली से जगमगा उठा है। लेकिन शहर में विकास भी हो रहा है। फ्लाईओवर, अंडरब्रिज, सीमेंट की सड़कें आदि बन रही है, जिसके लिए सैकड़ों बड़े पेड़ों की कटाई हो रही है। शहर में यातायात भी बढ़ गया है, जिससे प्रदूषण का स्तर बढ़ा हुआ है। शहर से हरे भरे पेड़ों की कटाई होने से इसका असर शहर के नागरिकों के स्वास्थ्य पर गिरा हुआ है। corona संक्रमण के चलते ऑक्सीजन नहीं मिलने से कई लोगों की मौत हुई थी। इस बात को ध्यान में रखते हुए शहर की आदित्य अनघा बैंक की ओर से गो ग्रीन गो नीम की तर्ज पर राज्य में आदित्य अनघा के सभासदों को एक लाख नीम के पेड़ भेंट किए जा रहे हैं। ऐसी जानकारी प्रेस क्लब में आयोजित पत्र परिषद में आदित्य अनघा बैंक की वाइस चेयरमैन अनघा सराफ इन्होंने पीसीएन समक्ष दी।
आदित्य अनघा इस बैंक की वाइस चेयरपर्सन आदित्य जी सराफ इस समय हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानना चाहेंगे। आदित्य जी, ये बताएं कि जि-, अनघा जी, ये बताएं कि जिस तरह से आज ये जो नीम का पेड़ जो आपने बांटे हैं, इसके पीछे का उद्देश्य क्या है?
अ, नमस्कार। सबसे पहले तो, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि कोविड नाइन्टीन के बाद, अ, जब ऑक्सीजन लेवल की कमी महसूस हुई तो हमें ऐसा लगा कि क्यों नेचुरल ऑक्सीजन हम लोगों के, अ, तरफ क्यों ना बा-, बा-, बांटे। इसलिए हमने ये किया कि 1 लाख उप-, वृक्षों का, अ, उपक्रम हमने लगाया है जो 1 मंथ चलने वाला है। और हम सोच रहे हैं कि हमारे पूरी, अ, ब्रांचेस में ये स्टाफ, अ, अलग-अलग जगह ये सब पौधे लगाए।
तो काफ़ी अच्छी ये सराहनीय बात है कि जिस तरह से लोगों को ऑक्सीजन मिलना चाहिए। एक तरफ शहर में, अ, वृक्षों की कटाई हो रही है, कत्ल की जा रही है, तो वहीं दूसरी ओर ऐसी भी कुछ सामाजिक संस्थाएं जो ऐसे पेड़ पौधों को बढ़ावा दे रही है और लोगों के जीवन में ऑक्सीजन का कामकाज कर रही है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ संजय मीरे, BCN news nagpur.